पिछले दिनों पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने अपने जन्मदिन के अवसर पर एक केक काटते हुए नए विवाद को जन्म दे दिया। इस केक का आकार एक मंदिर के आकार जैसा था और इस केक में हनुमान जी की तस्वीर भी लगाई गई थी। इस केक को कमलनाथ ने काटा तो वे हिंदुओं के निशाने पर आ गए। खासतौर पर भारतीय जनता पार्टी पूरे मध्य प्रदेश में इसका विरोध कर रही है। Chhatarpur में भी भाजपा युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं के द्वारा छत्रसाल चौक पर कमलनाथ का पुतला जलाते हुए विरोध प्रदर्शन किया गया। युवा मोर्चा के बिक्की सिंह ने कहा कि भगवान हनुमान सभी भारतवासियों के आराध्य हैं। इस तरह का केक काटकर कमलनाथ ने हमारी भावनाओं को आहत किया है। मोर्चा के अन्य पदाधिकारी सुयश शुक्ला ने भी इस घटना का विरोध व्यक्त करते हुए कमलनाथ के खिलाफ नारेबाजी की।
भारतीय जनता युवा मोर्चा Chhatarpur के तत्वाधान में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी का पुतला दहन किया गया है, क्योंकि उन्होंने हिंदू आस्थाओं के साथ निरंतर खिलवाड़ कर रहे हैं। अभी वर्तमान में भी उनने हनुमान जी महाराज के खिलाफ आपत्तिजनक शब्दावली का प्रयोग किया है और युवा मोर्चा इस प्रकार की किसी भी गतिविधियों का हमेशा से विरोधी रहा हो, चाहे किसी भी संगठन का व्यक्ति हो। हम हम सभी लोगों का ये मानना है कि हिंदू आस्थाओं के साथ कभी खिलवाड़ नहीं होना चाहिए, किसी भी धर्म के प्रति ये उल्टी सीधी बातें नहीं करना चाहिए। और हम लोग इसे चेतावनी के रूप में कमलनाथ जी से कहना चाहेंगे कि ऐसी हिंदुओं की आस्थाओं पर चोट करना बंद करें।
Chhatarpur जिले ने जिस प्रकार मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी द्वारा लगातार आस्था के केंद्र हनुमान जी महाराज के हनुमान जी महाराज को जिस प्रकार उनने अपने जन्मदिवस के दिन केक में ऊपर लगाकर हिंदू आस्थाओं के साथ खिलवाड़ जो किया है वो निश्चित ही निंदनीय है और पूरे करोड़ों हिंदू वासियों के लिए, भारतवासियों के लिए एक निंदनीय कृत्य है कि देखा जाए तो जिस प्रकार हनुमान जी महाराज पूरे भारत में पूज पूज्य हैं, उनको इस प्रकार के कृत्य मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी द्वारा किया गया है, निश्चित ही निंदनीय है। और मैं तो चाहता हूं कि कमलनाथ जी को पूरे हिंदू देवताओं को और हिंदू समाज के लिए उन्हें माफ़ी मांगना चाहिए कि ये बहुत निंदनीय कृत्य है। इसी विषय को लेकर पूरे मध्य प्रदेश में भारतीय जनता युवा मोर्चा के द्वारा कमलनाथ जी का पुतला दहन किया गया है।